अपने पसंदीदा एक्शन मुवीज के लिए सब्सक्राइब करें एक्शन हिट्स और बेल आइकन दबाना मत भूलें एक्शन मत भूलें एक्शन मगलाना मत पस्ता एक्शन मुवी अपने शव स्फ़ें एक्शन मुवी भी और रसे आप एक्शन मुवी जबाना भूलें磨। झाल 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 थे अए झाल झाल कर गर करता है राना से मिल लिया ना अब तो मर्डर भी किया तो तेको छुड़ा लेगा वह जज्मान इस लड़के की तो दादर में डिस्पेंसरी है इसलिए यहां से हिल नहीं सकता अगर आप चराग लेकर ढूंड़ें तो ऐसा लड़का मिल नहीं सकता और मांनता ही क्या है केवल पचास हजार और पच्छास हजार? सिरफ पच्छास हजार रादे शाम सीता राम जजमान ये तो आपकी कन्या के सितारे यात्रा पर नहीं गए वरना आजकाल डाक्टर लड़कों का भाव लाखों में चल रहा है लाखों में जजमान आपकी बेटी राज करेगी राज आप केवल पच्छास हजार का इंतिजाम कीजिए और बात पक्की रादे शाम सीताराम पच्छास हजार? तेरे को पच्छास हजार चाहिए? देख, हम लोग का क्या है मालूँ? जितना पैसा हमारी जेब में होता है न वो हमारा बैंक बैलेंस है अपना क्या है आज कमाया कल खरेट डाले? वैसे तेरे को दो-चार हजार रुपया चीए तो अपने पास है ले जा यार नहीं यार सत्या, दो-चार हजार से कम नहीं बनेगा क्यों? याने कुछ सीरिस बात है क्या? पहन की शादी करनी है पचास हजार की जरूरत है, टड़के वालों की मांगे पूरी करनी है ठीक है, मैं चक्कर चला हूँ, कल तु कुछ नहीं कर रहा न, नहीं साड़ी-चार बज़े मेरे घर आ जाना, ठीक है दोट बड़ी यार, सब ठीक हो जाएगा, थैंक्यो सत्या कमाल बाटी, जाना आज तो मज़ा आ गया, वो थोड़े-बड़े लोग आयती आज तुनो, अखा बंबे का लाइबरेरी को अपनी कंपनी का एक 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 से चटकाने का तो नहीं ले, साले का लाइबरेरी तोड़ दो, बंगर दो लाइबरेरी काई सत्या, कासा काई, बस ठीक है रहा न, क्यों बे दिनिया, कि मैं तरे वारा में क्या सुन रहा हूँ, वो दुड़ी मार रहा तु, लगता तरी समझ में कुछ जास्ती आगे लाए, मंगता तो समझाऊं तेरे को, नहीं रहा न, मेरे को मालूम था कि वह आपका आदमी थ मैं तो दू इसको माण आता क्या, आना, करसे चलू क्या इसको, नहीं रहे पेंट तो गीला कर दिया, चला कॉलिज का दादा बनने, दुबारा तेरा कंप्लेंट आना नहीं मंगता, नहीं तो फोट डालूँ आ, चला क्यासे किदर है तरी पार्टी? क्यों बे, तु इसके पांच लाग रूबे कब देगा? राना, मने एक महिना नू टाइम जोई है, राना दो महिना दिया, एक महिना मेरी तरफ से, और दो महिना के ऊपर एक दिन भी नहीं होना चाहिए और सुन, ये तेरे घर नहीं आएगा, तू पैसा इसको पचाएगा चो कस? चलेगा? अलन दो, चला अभी कमती हो जाओ, चला इस ही ओन निये क्या? कही न? इन बेड़ी विजवादे तरह काम हो जाएगा, ओके ठंडा कोल, बॉल बार क्या? ये ना ना वर्ली वाला फ्लैट खाली करवाए था न और जो जोगिश्री का भैस का तविला खाली करवाए था न विल्डर ने उसका बाकी पैसा विजवाए था सुन, ये बंड़े लो पाटिल शाब को देदे न, वो दिमाग का रहे ला है, कम सकम रेट तो बंद होएगा ए सत्या, उदर क्या बैटा, इदर इदर, इदर हाँ या, इदर बैट बोलो सुन, वो जो जेंबूर वाला फ्लैट है न, खाली करवाल है न उन लोग का सामान फिक के अपना ताला लगा दे न, समझ गया, ठीक और वो धन्दे वाले लोग से पैसा वैसा ले लिया न, हाँ वो तो सुवाई ले लिया, जमा भी करा दिया उदर ये गा, आहे, थैंक्यू, और कुछ और हाँ, ये राजन, इदर आना अरे, सुन, और कोई मेटर तो नहीं है न, आज राणा, ये मेरा दोस्त है, राजन, मेरी बिल्डिंग में रहता है, छे नमबर खोली में, क्या है कि इसकी, बेहन की शादी है, तो इसको कुछ, पचास दा पचास दार रुपय ची ये था, तो मैं भाला तुई आके राणा को मिल ले और, ये वही चोकरा है न, जो धनराज के केस में था, हाँ, हाँ, वही, वही ये ले हाँ, बोल रहाँ आज शाम तक हो जागा तरह चेंबूर वोला फ्लेट, किसी को भी बेच देना चाहिए, जो एक दिन हमारे लिए चलेगा मैं तुम्हे किसी और रूप में देख रहा था क्या बात है मा, आज बहुत परेशान लग रही न, तब ये तो ठीक है न मेरे तबियत को क्या होना है बेटे, कुछ नहीं तो फिर ये उदासी किस बात की तुम्हे हमारी फिकर कब सो रहे लगी आपने मुझे कभी कुछ समझाई नहीं कभी-कभी तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं इस घर में कुछ होई नहीं तो क्या कर सकते हो तुम कुमारी बहन की खुशिया पचास हजार में हमें मिल रही है जो हम लोगों के पास नहीं है वो दे सकते हो तुम बास, पचास हजार रुपे इतनी छोटी सी बात है मा अरे अपनी बहन के लिए तो मैं अपनी जान तक दे सकता हूं यह पचास जार रुपे क्या चीज़ है यह लो यह लो पूरे पचास जार लो मा यह असली है यह इतने सारे रुपे कहां से लेकाया मुझे तो कुछ शक्ता लगता है नहीं पिता जी, ऐसी कोई बात नहीं है पिता गरीब के घर इतना पैसा अचानक आ जाये तो लगता है लक्षमी किसी चोर दरवाजे से तो अंदर नहीं हुजी है नहीं मा, यह रुपे मैं किसी दोस्स से उधार मांग कर लाया हूँ काउन देगा तुमे इतने रुपे उधार? पिता जी, आपके लिए पचास हजार रुपे बहुत बड़ी रकम है क्योंकि आपने अपने जिंदगी में इतने रुपे कभी देखे ही नहीं लेकिन जिनसे मैं यह रुपे लाया हूँ, उनके लिए तो यह पान खाकर थूखने के बरावर है लेकिन इतने रुपे वापस कौन करेगा? डैडी, इस घर की कुछ जिम्यदारियां आप मुछ पर भी तो छोड़ दीजे अरे, यह राज जंजर क्या करे लाई यार आजा आजा बढ़ यागाड़ी में कहां जा रहा है अरे तु बैठना गाड़ी में, चल बढ़ जा, शाबाज, बढ़ जा कहां जा रहा है यार, तु देखना यार कि यहां कहां जा रहे हैं हम लोग एक छोटा सा मैटर है फ्लैट खाली कराने का चल चल तेरे को भी ट्रेनी मिल जागी चलो भाई लोग चलो बाई लो गुद्रो चलो हाँ चलो चलो समाल कर जला है अरे राजन तु यहीं ठायर मैं जाके फ्लैट खाली कराता हूँ जैसे सामन भार फेको ना तु याके ताला मार देना चल लगा है यह ले तर यह चावी यह ले चावी जरा शान पर देसे द्रोस्ट तो यही आँ दे जला रे, समन भेंगा जाल करो अरे बाई भाद वाद बाद भाद बाद बाद जला हु ना बाद भाद भाद सत्या बाद को लेदा है बागो एलाई! बागो! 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 ए, यह विता! बागो! लो भ Νबा ड़ vive 一起ई जाच शु भ५ बागो! जाच भ५ बागो! भैँ बागो! सबस्क्व्छ ABToo बाहो! यहो गणपती बाप्पा के रहे सत्या वो फ्लैट को बराबर से ताला लगा दिया ना को लाफडा दो नहीं ना वो क्या है राना वो हम लोग उदर गये थे फ्लैट को खाली कराने को लेकिन उनलोगने कुछ भाड़े के गुंड़े βिठा है थे अच्छा अंवर हम लोक को कुछ मालूम नहीं था हम लोग तो ऐसे घया नहीं थे पिद्धियार हम लोक कुछ नी थे अक्षा अज टो अच्छा है हम लोग तो खाली चार जन थे उन लोक कि सित्या एक काम कर ये जो पेड़े हैं न वो जो बाहर पंटर लोग खेल रहे न उनमें बाठते हैं और सुन जो पूछेंगे ये पेड़े किस खुशी में तो बोल देना तुम लोग कितने बहादुर हो है बाग कर चले आए वरना फिट जाते हैं और सुन 26 जनुरी के दिन म मैं तुम सब लोग को एक बहादुरी का मैडल देदूगा जावल एक चोड़ा से काम नहीं होता तम लोग से घान के साथ काम करते हो ये फारस रोड की भड़ा की नहीं करते हो ये ऐक फ्लैट किया खाली कर देगा और सवार र का बीडिंग करतेगा अच्छा बॉम बेंब क जरूरत नहीं है, मैं उस फ्लैट पर ताला लगा करा रहा हूँ, और वो जो पाल्तु कुत्ते वहां बिठाए गए थे, वो अपना इलाज किसी अस्पटाल में करा रहे होंगे, सुनो, जाबाश जाबाश, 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 रख, नहीं राना, आपके मुझ पर बहुत प्रैसान है मुझे तो खुशी है कि मैं आपके कुछ काम आ सका सत्या तेरा फ्रेंड रख ले रख ले अरे यह बक्सीज नहीं है तुरी बादुरी का इनाम है ताना का दिल बहुत बड़ा है जो भागया दिल में समा गया और जो खटक गया दुनिया से सटक गया हूं चल जा जा किया चastes देफ च्टित एली तरदक तेरा दोश सट्रा काम का है इसे ऊएrit तो किया थे को है क्raoम दिल में जोटॉब चोमरे को फाइसा किश ना हो किशा दिए और मैं तेरो को बोला मैं पाहिसा नहीं दिया मैं खाली लाइटर में घश भराहूं जो एक दिन मेरे लिए जलेगा, जला न, मांगे रहां सब antas, चौल धंडा कह खो जोती ? जोती काहूं तुम पर कप्सी मुन पयू साथ है यह दर सचाहर रुपए हैं मैंने इतने सारे पैसे सिर्फ एक ही घंडे में कमारा है एक घंटे में हाँ जोती सिर्फ एक घंटे में अब मुझे पैसे कमाने का रास्ता मिल गया है जोती अब हमारे घरीबी के दिन दूर हो गया है मैंने तुमसे कहा था ना जोती कि तुम्हें जिंदगी बार नौकरी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी जोती आज के भाथ मेरे मापप मेरे भाई बैल सभी आराम से जिएगे ऐे इ inan डरना बाज को छल रहे लगा हिए बाल करें देखते हों चल चाही पिए चाही पिए चल निकल ले चल देख में तरू क्या बोला अज रेट पढ़ने वाली है अपने आद्मियों को खपरता रेट रेट यह मतरस यह अवाल दो लोगो चाही पिला यह अनेव बाचन कितने डिकेट है तरे बास अब मुद्दर के भावे निकाल दे चल और बाचन दोड़ पिले लोगो बेचल चल जल जलना यलो साब बोल दुना रेट में दोई आदमे मिलता है तो निकला चलो और साब को बोलना शाम को आके मिलता हूं तमझे ना तो अब कर दो थे जिरिए तो आमिता बचन के फिल्म लग के लिए यसले ठेटर फुल है आज तो नोटी नोटे दोस्त तत्प यह मसका मारके सैंडविच बनाना प्या चला जल डपाल मसका वाट ये बढ़ो दंड़ बढ़ तो अच्छा है मगर थोले लोग तो नहीं है तेरा ठीक चलेगे तो बहुत मज़ा आएगा है ना मैं भी आया तुम्हे आओ हम लोग तो यह पिच्छर देखना थी लेकिन तुम्हें क्या कर रहे हो वो मैं दोस्तों के साथ आया था जोदी एक मिनठा क्या क्या बोलता है बहुत अच्छा चल रहा है बाई दंडा बराबर हाँ बहुत अच्छा बागी चोगर लोग किदर है सब लोग इधर ही होंगे बाई सब्सक्राइब लोग ने बीस का भाव रखात आब पचास कर दिया है बहुत जादा पब्लिक भी आ बाई बागी के चोगर दरी ओंगे अला क्या पटाकडा है क्या बाई मैं समझा नहीं आप ए सुन तेरा माले क्या तू तो वापरा होगा रात को बंगले पर लेकिया ना है मैं भी सब लेकिया ना समझ गया कर दो लिफ्ट बंद थी लाइस ओफ थी फिर भी आ गया लिफ्ट बंद थी लाइस ओफ थी फिर भी आ गया प्रुम के सा समझ प्रूश समझ तू बंद थी लाइस तीमाल रिजलPart माल प्रूश समम समम प्रूश समम बंद दो समम मार डाला मार दाला, हाई, केक नहीं, दो नहीं, पूरे दस माला, माला, तेरे प्यार में मैंने चड़ दाला गुंदा खटकाया, तरवादा खोका, किसी किया हटका, हुआ मुझे जोका खोरो तेरी कली का, कुटा कोई भौका, भौ, भौ, खुद को भागने से, मैंने फिर रोका सोचा, मैंने सोचा, यह है गड़बर खोटाला, यही से कही से आना जाए दुलित वाला में खटर बात में लगा था दाला, मार दाला, तुने मुझे माला, मार दाला बरबाता गंठा, खिरकी फे आता प्यार का जैंवे, अमको दिखाता आशिक अपुन का नही भोकंडू अपुन का फ्रेंड्स को हो, हिर स्टोरी स्टोराता अपुन का फ्रेंड्स को हो, हिर स्टोरी स्टोराता करता नही हो लर्का हो पैसी वाला, खोता मोता रोता नही हो दिल वाला खले चो खले चो मेरे देल का ताला, होना होना मान चावो हिमत वाला एक नगी दो नहीं तूरे दस माला, माला तेरे प्यार में मैंने चड़ दाला, तेखा तरवाद पिला गातात दाला, मार दाला तुमें मुझे माला मार दाला, माला एक नहीं दो नहीं पूरे दस माला राना अपना सत्या, यह टेबल काले करो चला, जाल निकल, अटावरे, इले बोदल उड़ा चल, यह ग्लास भी ले चले, ऐसी हो नहीं है क्या, एसी चलो करने के बलपो राना आया है, राना, सत्या फर्म है ना, सलाम राना, क्या है तुटू, यह तरे. डेरे, बीक्टर में भर्ती करा दू, गोविनता का चुटी करेगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगमवा पना पेटू, बोल लिग, उद्यॉन से कर अप सबसक्रेदकश्का है नो, उ ब्भतके तरे, अवास ȏंस में के त तुछ काम बोला था में तेरको भाई भाई ना मिंता है तेही खरावत वो माल मेरे साथ सहो जाती तो तेरा क्या जाता दिखता क्या दिखता क्या बढ़ने तिरी भैन लखी है क्या रादा चुकरा लोग चपकड़ो लखता देखो तिरी राजर राजर भाग भाग राजर बाग बाग जा चुड़ा मेरको छोट तो राजर किदर छुपा के रखे लापने बेटे को हाँ ए तुमनों देखो अंदर का है रहे तेरा भाई किदर है या अन्त अपन लोग कोन है राना काजमी है अप उन लोग से दुश्मनी लेगा तो ननला पानी निकाल डालेगा उसका समझा अंदर नहीं है वो अंदर नहीं है न तो वो छोकरी के घर पर होगा त criminal के उंदर लें राजन रात के अंधेरे में जहके काफी सलामत लग रही थी लेकिन दिन के उजयले में बात ही कुछ और रहर नहीं नहीं है सथैंक मेरे खाल से सजय अähänना सेफ नहीं अभर भी नहीं जा सकते के पोलीश में बहुत जाकर कोई फाइदा नहीं जो कुछ भी हो अच्छा नहीं हो लेकिन ठीक है यार जो भी होगा देखा जाएगा जिस दिन अपने जान पे बनेगी न उस दिन अपन चुपने ही बैठेंगे बच्चो जैसी बात मत कर राजन चालीस जंगली कुत्नों का सामना एक शेर भी नहीं कर सकता समझा शारुक इनका सोशल क्लब में रहने का बद्दोबस कर दो लेकिन भाई आपने यकिन कैसे कर लिया कि यह लड़के हमारे काम क्यों हो सकते है इसमें इनकी चाल भी हो सकती है सुल्तान जलील भाई इस शेर का कौन है भाई भाई बड़ा भाई भले जलील भाई ने स्कूल या कॉलेशी किताबे नहीं पढ़ी लेकिन उसे लोगों के चेहरे पढ़ना आते है यही वज़ा है कि वो आज इस कुर्सी पर बैठा है यह दोनों छोकरे बहुत सच्चे हैं लेकिन एक बार इनको आजमा कर तो देख लिए होता भाई इससे बड़ी आजमाईश और क्या हो सकती है कि यह दोनों राना को मार करा रहे हैं परता भाई एं चुओ कि तरह बिल में जाकर घुझ गया मिलेगा तो उसको बोलना कि सामने मर्दों कि तरह आए इजड़ा साला इजड़े तो तुम लोगो जो गैंग में आके लड़ते हो मर्द कहलाते हो, तो मेरे भाई से आके लाके लड़ो क्या बुला कुछ विजड़ो अरे राजन, राना के अदमी लोग तेरे भाई कुमारे ले राजन, को है सार मुचक चरुण मुचक चरुण मुचक चरुण राजन, कुछक अज़ चुर दो! आज़ दो! खुलो! तेजा, अपने राजन ने गौतम को उठा कर बंद कर दिया है क्या? किसी का पर? 11 नमर के बिलने के संडास में नहीं, नहीं, मुझे माफ कर दो! मुझे माफ कर दो! मुझे माफ कर दो! नहीं, मुझे माफ कर दो! उपर वाले को याद कर साने! नहीं! नहीं! खिलो! जिस लाइटर में मैंने अपने हातों से गैस भरी थी वो आज मेरे घर को जला रहा है प्रुछ जयित के सितके साने भरेगे श्रुछ प्रुछ दिस गे जिस में मैं रहात नहीं भाई राना और राना का छुक्रा लोग ने अपना ओफिस और ठेटरों को तोड़ दा ले ला भाई कर दो आई बाई लाना का ले वाई लेफes का लेपल का जाई लेफीट लेफिसे और देटरों का लेफार गॉप ले लेफ्टरों लेफिसे के लेका सकती है कर दो कर दो कर दो कि तुना तेरा निशाना कभी खाली नहीं जाता हाँ रहना वो तेजा है ना आज कल साला बहुत फदक रहला है एकाम कर चेले उसका फदक नहीं जरा बंग कर दे चाल हो जाएगा कर दे महीं सुए, बहुत कर देजा। जय को लिए Ami प्योज है कि ज हम ओखे कि झाल कि पर ख olduğ झाल कि पर खाँ पर खाँ खाँ छ खम ओखे पर झाल तेजा, तेजा, चलो, होस्पिटेश जलते भाई भाई, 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 बहुत बुरी खबर है, राना के आदमी उन्हे तेजा पर फाइरिंग की है, वो, वो सायना अस्पिटल में बढ़ती है, मुझे कोई हत्यार चाहिए भाई पावलों जैसी बात मत करो, पहले हम अस्पिताल चलते हैं, राना से बाद में निवट लेंगे, नहीं भाई, आप अस्पिताल जाएए, मुझे कोई हत्यार चाहिए, मैं उन्हें जिन्दा नहीं छोड़ूँगा छोड़, भाई आप, आप मुझे मत रोकिया जलील भाई, तेजा के सीने में मेरे हिस्ते की गुलिया लगी है, मैं तेजा के कतल को जिन्दा नहीं छोड़ूँगा मगर तू से ढूनने कहां जा रहा है, क्या वो तुझे रासे में मिल जाएगा, मैं जानता हूँ कि तेरा खुन गर्म है, तुझ में हिम्मत और ताकत है, लेकिन सिर्फ हिम्मत और ताकत से जंग जीती नहीं जाती, उसके साथ साथ अकल का इस्सिमाल भी कर रहा पड़ता है तेजा की मौत का बदला तो हम लेंगे, आँ मैं तुझे सिखाता हूँ कि गैंग वार कैसे लड़ा जाता है, आँ हलो, संटा क्रोस कुली स्टेशन, हाँ पडिल साब, राना का एक आदमी है फिलिप्स, वो मेरे एक आदमी पर खातिलाना हमला करके फरार हो गया है, आप मेरे एक छोटा सा काम कर दीजे, किसी भी तरह से उस फिलिप्स को गिरिफतार कर लीजे, तेरा रोज रोज का नाटक बहुत वरगे लाज़, तेक ताहू माचोची क्हाव, ह specially जा रोजागाज है бывता जारा है एरूज पारी नाटके पार्ण है क्का हुआए यजल, ताह को बलोफ स्टर्टर, ठी, यह सीरियस है, इससे हॉस्पटिल में भर्ती करना पड़ेगा, ओके सिर। मैं भी कितना शाना निकला, जेल में वो ड्रामा किया, नहीं तो अपना आज जिकर कट गया होता हुआ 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 है हुआ हुआ है पंपो हुआ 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 है हुआ हे अ हुआ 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 है तो पाताल में भी चुपेंगा ना, तो भी अभुन को जिन्दा ने छुड़ेगा बहुत चिला है था तू लगप में, अब चिला, अब चिला आप, चिला बार क्या बोल रहा ज़न, तुझे याद है एक दिन, तू, तत्या और मैं, राना के डर से चुपे वह थे, हाँ, तुम लोग बिल्डिंग में चुपे थे, और राना के आदमी शहर में डूण रहे थे, बार क्या, मैं कल के और आज के, फर्द के बारे में सोच रहा था, कल तक हम लोग दूसरों के डर से चुपते थे, लेकिन आज पूरी दुनिया हमारे डर से चुपती है, राजन के डर से चुपती है, अब से जुर्म के दुनिया में राजन के नाम का सिक्का चलेगा, और राजन जुर्म के दुनिया का बाश्या के लाएगा, भाई, भाई कोई मिलना चाहता है अंदर विश्दे मेरा नम सकसेना है और आप हम्वी रिकॉर्डिंग कमपनी के मैनेजर हैं यहां बोलिए हमारी कमपनी ने एक नई सिंगर को इंट्रिडूस करने के लिए एक म्यूजिकल शो अरेंज किया है इसमें हम आपको चीफ गेस्ट बनाना चाहते हैं I'm sorry Mr. सकसेना हजारों लोगों के बीच में बैठकर गाना सुनना राजन के शान के खिलाफ है आप उदास मत होईए क्योंके शो एक नई सिंगर का है इसलिए मैं जरूर रहूँगा उनको देखा तो बस देखते रह गए एक जहे पे दिखते हैं चहरे कई लोग यो भी बडलते हैं ये तोच कर रंज इतना हुआ के हसी आ गई लोग जमाने में लोग जमाने में अपनी तकदीर बडल लेते हैं जब चाहते हैं पूंची इनकी आनवान है शान है बड़ी निराली जब इनकी भरी हुई है प्यार से दिल है खाली इनके लिए तो इस दुनिया में प्यार है एक खिलोना जब चाहे ये तोड़के रख दे प्यार का खाब सलोना ये पत्थर दिल खाबों की ताबीर बदल लेते हैं जब चाहते हैं केहने की तसदेर बदल लेते हैं लोग जमाने में अपनी तकदेर बदल लेते हैं संजी ने मरने के वादे मधुर मिलन के रातें संजी ने मरने के वादे मधुर मिलन के रातीं भूलने वाले भूल गए सब प्रेम भरेव बातीं जूटे इनके प्यार के वादे जूटी हैं सब पसमें वक्त के साथ बदल जाती हैं इन लोगों की रसमें वक्त के साथ बदल जाती हैं इन लोगों की रसमें ये कैसे रांजे है, ये कैसे रांजे है, अपनी हीर बदल लेते के, जब चाहते ही देहरे की तस्वीर बदल लेते है चला जोती, ये सब मैं क्या देख रहा हूँ? ये सवाल मैं तुम से पूछना चाहती हूँ, कि ये सब मैं क्या देख रही हूँ? तुम बहुत बड़े आदमी बन गए हो, आस्मान में उड़ रहे हो, तुम्हें क्यों फिकरों लगी कि जमीन पर क्या हो रहा है, और आज किस बात का हक जताने आयो हूँ? तुमने कभी जोती के बारे में सोचा है, कि वो तुम्हारे बेना किस हाल में जीरी होगी? खेर, मेरी तो छोड़ो, तुमने कभी अपने मा, बाप, भाई, बेन के बार में सोचा है, वो कैसे जी रहे होंगे, किस हाल में होंगे, तुम, तुम बहुत बदल गए हो, राजन, तुम वो राजन नहीं रहे जोती, जोती हलो, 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 किसका फोन था, पता नहीं, लाइन कट गई हलो, कौन समीर, राजन भाईया, हाँ समीर, कैसा है तु, मैं लीगू, कुड़ी कैसी, तु एक मिट बात करो, मा, हलो, हलो, भाईया, क्या कर रही थी तु, मैं, मैं, मैं समा को पढ़ा रही थी, भाईया, मा भी बहुत अची है, मुझे दे दे, हलो, हाँ मा, राजन भीटा, कैसा है तु, ठीक हो मा, कहां से बोल रहा है बेटा, बोल, इतने दिन होए तुझे देखाने है, बेटे, मा, हाँ, बोल, बोल, सब ठीक है, सब ठीक है, हालावाना मासे थी, बुझे देक तरसे खाता है न, हाँ मा, अपना ख्याल रखना बेटे, मैं अपना ख्याल रखुँगा, अब भी अपना ख्याल रखना, तुझे देखने कुछी तरस रह है बेटे, बिटे, WiFi गोह तरस रह है, कैसा है? अमा, अच्छे है, बात करूगे, एक मिनिट, कर, वो क्या है बेटे, मैं जानता हूं मा, वो मुझसे बात नहीं करेंगे, नाराज है न वो मुझसे, मा सना कैसी है, अच्छे है बेटे, बात करूगे उससे, सना बेटी, आजाओ, मैं सना बोल रही हूं, आप तो मैं भूल गए भाया, नहीं बेटा, मैं कुछ भी नहीं भूला, मुझसे सब कुछ याद है, तो फिर यह याद है ना, कि कल मेरा बेटे है, हाँ, अच्छी तरह से याद है, आओगे ना बेटा, मैं जरूर आओँगा, जरूर आना बेटा, मैं ठीक है बेटा, मैं तुमारे लिए धेर सारे खिलोने लाऊंगा, देखो भया, जब तब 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 मैं केक नहीं काटूंगे, बेटा, मैं खुद अपने हाथों से केक कटवाऊंगा, प्रॉमिस, प्रॉमिस, बाई बेटा, बाई राजन, यू अर अंडर KRS, मेरे पास तुमारे गिरफतारी का वारंट है, मैं जानता हूं इस्पेक्टर साथ, अगर आप मुझे गिरफतार करने आ तो आपके पास मेरे गिरफतारी का वारंट भी जरूर होगा, पर मैं आपको आपके आपकी डूटी बजाने से रोकू मै मगर इस वक्त मुझे जहां जाना वहां मेरा जाना बहुत जरूरी है आप एक काम कीजे कल मेरे बंगले पर प्लीज आ जाये मैं आपके साथ जरूर चलूँगा तू अपने आपको समस्ता क्या है तू कोई MLA MP या कोई मिनिस्टर है जो मैं तेरे बंगले पर आ जाओ इंस्प साथ मुझरिम नहीं आज मैं एक इंसान की ऐससे आपसे सिर्फ एक दिन की मौलत मांग रहा हूं मैंने अपनी छोटी बेंट से वादा किया है कि मैं उसके जनम दिन पर जरूर रहूंगा वो मेरा इंतजार कर नहीं होगी प्लीज तुम गुंडा लोग का भी कोई माप अगर मुझे इस वर्दी का लियाज नहीं होता तो इसी वक्त तेरी जवान काटकर तुकड़े कर देता अब तक जो तेरे सामने गड़गड़ा रहा था वो राजन का पहला रूप था राजन का दूसरा रूप तेरे जिसम से वर्दी उतारकर तुझे नंगा भी कर सकता है है हौलडर ले चलो साले को अंदर चलो बेटे बहुत देर हो चुकी वो अब नहीं आएगा यू अपने मेंबारों को कब तक इंजार करवाओगी आओ जलो आजाओ नहीं जब तक राजन भाया नहीं आ जाते मैं केक नहीं काटूंगी नहीं काटूंगी एक केक लाना अच्छा सर देजे केक झाले कर दो, एक कैका प्राइब श्राइब के बहुत प्राइब को अपने लाइब है झाल झाल हैपी बटे सना चुक्रिया वामन साफ इसी पी साफ से बात करो हलो यह सर ओ कि सर आप जा सकते हैं इंस्पेक्टर जितनी तुमारी तंखा है न उससे ज्यादा का ये एक जोड़ी जूता पहनता है अपनी आउकात में रहो वरना मुसीबत में आ जाओगे बहिया आप का सहर तो थिए को भया यहां पैटा कैसी पैटा तो भया आप मेरे बटे में क्यों ने आए वो वो बैटा मुझे बहुत जरूरी काम दाना इसले नहीं आ सका मुझसे भी जरूरी चलो, चल्दी से तयार हो जाओ, अब मैं तुम सब को अपने नए बंगले ले जाओंगा, अब हम इस पुराने घर में नहीं रहेंगे बेटा, चलो, तयार हो जाओ, I love you, पिटा, चलो, मा, हमारे नए बंगले, मा, हमारे गरीबी के दिन आप दूर हो गए, चलो, मा, जल्दी करो, कितनी लाशों पर बनाया है रहे तुने ये नए घर, बेटे, तुम्हारे उस नए घर की नीव बारूत के धेर पर और दिवारे बेईमानी पर खड़ी है, और घर का रंग है न, उस पे खून के लाल धब्बे लगे हुए, उसमें तो हमारा दम खुट जाएगा बेटे, और ये, ये हमारा घर, जो मंदिर की तरह पवित्र है, जिसमें तुम्हारे पिताजी की महनत और इमानदारी बसी है, हम लोग उसमें सुख, शान्ती और चैन से जी रहे हैं, हमसे हमारा सुख, चैन और शान्ती मच छेनों बेटे, तैड़ी, मा ये, बेटे, हर माब यही जाते हैं कि दुनियों में उनका बेटा को ऐसा काम करें, जिससे उनका सर उचा हो, लेकिन तुम ने तुम्हारा सर रिशे कर दिया, परसो तुमारी बेहन तो उस मिजारी का घर पस्ते से पहले ही उज़ो जाएगा ते गवरेटे, राजन बया या राजन बया गुआ या जचिन बटे लाजन बया, बयाओ बहन की शादी है, भाई तो जरूर आएगा केके, कितना मज़ा आएगा एक तरफ बहन की शादी की हावण जल रहा है और दूसरी तरफ भाई की चिता एक काम करो तुम लोग, शादी के होल को जितने भी रास्ते जाते हैं उदर सब तरफ अपने आदमी लगा दो इस बाहर वार खाली नहीं जाना चीए यार सत्या, गुड़ी की शादी है, जाना तो जरूरी है और ये बात सभी को पता है, कोई ना कोई इस बात का फादर जरूर उठाएगा मगर मैंनी चाता कि ऐसे शुब मौक्या पर किसी भी तरह कर लफड़ा हो याराजन, जहां तक मेरा खयाल है, एक ही इलाज है, भेज बदल कर चलते हैं रोलत की लालच ने आफिर ये कैसा वक्त दिखाया है भाई बहन की शादी में लोबेत बदल कर आया है यू नाम चीन बनने से तो अच्छा है दोलत ना होती ये आना भी क्या आना है, कहने को फर्द निवाया है दोलत है क्या एक बहन की चाहत के सामने इंसान कितना गिर गया दोलत के सामने अपनों को भूल बैचा है शोहरत के सामने दोलत उसे मिल भी गई तो क्या घजब हुआ वो कितना कामयाब है फुदरत के सामने इंसान कितना गिर गया दोलत के सामने अपनों को भूल बैचा है शोहरत के सामने पे अड़ी रोक दूस तरस तक ज़िए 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 चल्खण। चल्ट चल्ट दुलन लडर लडर घटोजे! कर दो कर दो सकते हैं कुछलों कुछलों अढ़ना। खबावावाशना। लाज़ भाहशना, बाज़ बाज़ थो पाल Kalau दो भाल तुम्हें बिल्डिंग में घुसकर बाबलिया को मारने की क्या ज़रुवत थी? वो साल आज दी ही तो कल बहार आता तो हम उसे देख लेते हैं अब इस केस को लेकर पंबई की सारी पुलिस तुमारे पीछे लग गई है सुनो राजन, कुछ दिनों के लिए तुम यहीं अंडरग्राउंड रहना और जब तक मैं ना कहूं, तब तक यहां से बार नहीं निकलना समझे चलो तुने कैसोचा था, किस लाइन में आने के बाद, तु दुनिया का सबसे बड़ा आदमी बन जाएगा लेकिन सच तो यह है, राजन, कि आज तु बहुत ही छोटा और कमजोर आदमी बन कर रहे गया, तो जुनान तो जरूर मिल गया, लेकिन तेरी सिंदगी छिन गई, आज ना तु आजाद घूम सकता है, ना खुली हवा में सांस ले सकता है, क्योंकि तेरी हर कदम पर मात की न सलाम भाई, बैठो ना भाई, नहीं राजन, तुम जल्दी तेयार हो जाओ, तुम्हें कहीं मेरे साथ चलना है, अरे क्या बात है भाई, इतने दुनों के बाद बाहर ले जा रहे, पुलीस पुलीस का लफ़ड़ा पढ़ गया गया, राजन, आज हमें जहां जाना है, वहा तुम जल्दी तेयार होकर बाहर आजाओ, मैं तुम्हारा इंतिजार कर रहा हूँ तम खुट गया ता अंदर, कितने रोज के बाद बहार निकलाऊं भाई, कहां जाएंगे भाई हम लोग, भाई वो मामला तो पठा दिया होगा ना आपने भाई, क्या बात है आप एकदम चुप चुप क्यों है, बोले ना कहां लेकर जा रहे हैं आप मुझे, हम लोग कहां जा रहे हैं भाई, आप कुछ बोलते क्यों नहीं भाई अरे, ये भाई, एए, कहां जा रहे हैं आप लोग, हां, भाई कुछ गड़बर तो नहीं है ना, बोले भाई आप लोग जा का रहे हैं, गड़ी रुपरूं ये तो मेरा महल्ला है, याँ गाड़ी क्यों रोग दी ये दौलत कैसी दौलत है, ये घरवलों से दूरी है मा की अर्थी उठने को है, और मिलने से मजबूरी है अब क्यों आँखों में हैं आशू, पच्चताने से क्या होता है पहले भी नजर तो छी तेरी, अब क्यों तकदीर पे रोता है ले जिन्दगी भर, ले जिन्दगी भर सोच तु खस्मत के सामने इंसान कितना गिल गया तौलत के सामने अपनों को भूल बेठा है शोहरत के सामने इंसान के सामने झाल झाल भाई भाई मैंने फैसला किया है कि यहां से चला जाओ हाँ मैं भी यही सुझ रहा था कि फिलाल तुम दस-पंद्रा दिन के लिए दुबई हुआ हुआ वहां तुम्हें आराम भी मिलेगा और दिल का बोज़ भी हलका होगा नहीं नहीं भाई मैं दस-पंद्रा दिन या वहने के लिए बाहर जाने की बात नहीं कर रहा हूं मैं हमेशा हमेशा के लिए इस जुर्म के दुनिया को छोड़ने की बात कर रहा हूं हाँ भाई मैं अंदा हो गया था लेकिन अपनी मा की चिता को चलते हुए देखकर मेरे आखों के सामने जो अंदरकार चाया हुआ था उसमें फिर से रोशनी आ गई आज मैं सब कुछ सब कुछ बिलकुल साफ साफ देख सकता हूं वो यादे है वो पुराना घर वो अपने दोस्तियार वो छोटे छोटे मासुम भाई बैल वो प्यार यह सब कोई मुझे आवाज देकर बोल रहे हैं के राजन तू कहां खो गया था कि दुनिया में चला गया था तू तू वापस आजा और भाई मैंने यह फैसला कर लिया है कि मैं उस दुनिया में वापत जा रहा हूं वही मेरी मंजल है और वही मेरा सब कुछ राजन मैं तूमारे जजबात अच्छी तरह समझता हूं जिस पुल को पार करके तुम यहां तक पहुँचे हो वो पुला पुल नहीं बलके बारूत का धिर बन गया है जिसे अब पार करना तुमारे लिए मुश्किल ही नहीं बलके नामुम्किन है और अगर तुमने उसे पार करने की कोशिश भी की तो तुम्हें क्छ नहीं मिलेगा यह पुलिस यह सोसाइटी यह दुश्मन तुम्हें चैन से जीने नहीं देंगे हर जगा शैतान की तरह माबाप, मेरे भाई, बेन और मेरी प्यारी जोती से अलग कर दिया क्या करूँगा मैं इस पैसे का कैसे बिताऊँगा मैं अपनी जिंदगी उन सब के बगार नहीं जलील भाई, मुझे ये सब कुछ नहीं चाहिए मेरी जिंदगी एक, एक सिंदा लाश बन गई है हाँ सिर्फ इतना कहूंगा कि होश और जोश में बड़ा फर्क होता है इस वक्त तुम जो कुछ भी कह रहे हो जोश में कह रहे हो और मैं जो कुछ भी बोल लाओ, होश में बोल लाओ और जिस दिन तुम होश में आओगे, अपने आप वापस आ जाओगे राजन, ये जो दुनिया है ना, बहुत जालम है ना खुछ चैन से जीती है और ना ही किसी को चैन से जीने देती है बस, मेरी दुआएं तेरे साथ है खुदा आफिस खुदा आफिस भाई, खुदा आफिस हाँ, उस साले न मारा, ठीक है पकल के लिया उसको मैंने इसे जेब काटते हुए पकड़ा है क्यों बहुत साले, पकेट मारता है इतना ना उस साले को किसके पकेट मारने का आवे छूट जाए और दोबारा कभी हिंबद भी ने करे अरे, राजन साब, आप, आईए, आई, आई, प्लीज, बैठिए, आई अवलार, साब करे खंड़ा लाओ राजन साब, पहले ये बताईए, आपने यहाने के तकलीप कैसे की अरे आपने कह दिया था तो मैं आपके बंगले पा जाता अच्छा ये बताईए कि मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ इंस्पेक्टर साब, दरसल बात ये है कि मैं अपने आपको कानून के हवाले करना चाहता हूँ राजन भाई, आपको गिरबतार करके मुझे अपनी बदली करवानी है क्या इंस्पेक्टर साब, ये मजाग नहीं, ये मेरा फैसला है और जिंदगी का हर फैसला इंसान अपने फायदे के लिए करता है मैं आपको कानून के हवाले करके चैन के जिंदगी गुजारना चाहता हूँ आप प्लीज मुझे गिरफतार कर लीजे ठीक आप यहां आना पड़ा, वो राजेन आजकल तिलग नगर पुलिस चौकी में बंद है तुम लोग एक काम करो, पुलिस चौकी के बार कुछ भी लफडा करो, किसी को भी मारो अपने आपको लोग अप में बंद करवा दो, और मोगा मिलता है उसको ऊपर का टिकेट देतो, समझे, ठीक है चल रहे एसी फूल कर क्या बोलता है भाई, आप उन साले इस वोडलन वाल के दोड़ालते हैं एक बार अपने इस पुलिस टेशन में आजा, इससे अपने ठंडा पानी मांगा तो इसने अपने को गरम पानी दिया अबे नहीं यार भीडू, यह हवाल दर को फोड़ालते चलना अदर ले जाक, ऐसे धुनाहि करेगा तेरी कि तू अ अमरीकन से अफिरीकर بن जाएगा एइए, एक मिटे एक मिटे यह मिंटे को भोड़ाले क्या कर रहे हो, छोटे बाई ना तु मेरे बर्ड day पे चारहाओ Say happy birthday to me Happy birthday to you Happy birthday to you Let's go Let's go जबीद आती है तो लोग कुर्बानी का बकरा डूनने के लिए घर से निकलते हैं मगर ये तो खुद सत्के का बकरा बनकर कसाई के पास पहुंच गया है सुनो तुम लोग कुछ भी काला कांडी करके राजन के लौकाब तक पहुंच जाओ हो सकता है कि राना के आदमी उसे खत्म करने के लिए वहां पहुंचे हैं लेकिन एक बात याद रखो राजन हमारा खास आदमी है और उस पर कोई भी आँच नहीं आनी चाहिए हां क्या लफणा क्या लफणा और मैं एक तो मैंने जूते खाएं वह भी आपके पुलिस टेशन के सामने क्या तुमने उन्हें छेडा था साहिब एक बार आप इन्हें ठीक से देख लें क्या यह छेडने लाइक है तो फिर कोई पुराने दुश्मनी मेरी फटी में किसमती मेरी दुश्मन है यह टुपी वाले यह क्या है कुछ ने, स्कॉर क्या हुआ किसका इन्हें का स्कॉर कितना हुआ एक विकेड डॉं अर्योम अर्योम शुकर है बगवान का एक आख तो बच गई हायरे मेरी किसमत नजने आज सुवे किस गदे की शगल देगी थी हाय माले हाय हो अर्योम वर्जी परावन लेकर आओ, जाओ अरे अब क्या हुआ तेरे को सर आज के अशार्जा के मैच में ओल्डर विकर्ट से डाउन है क्या कर रहा हुआ तुम लोग तुम लग रहा हु आपस में है आउल्दार इन सब अलग अलग लोकाप में बन कर दो आब मेरे भाई मेरे तुम्हारी मन्द्दल ता कभी नहीं पहुचा है क्योंकि इस मरत पर प्रलिस कानून और समाज तुम्हारे दुश्मन बन कर तुम्हारा रहोग आत 되어 मैं उन सब से लड़ लूगा कल जो लॉक अप में तुम्हारे साथ हुआ उसके बाद भी जानते हो क्या हो सकता था तेरा तो कुछ नहीं होता जलील भाई राना के छोक्रों के हड़ियां डूल जाते यह तुम्हारी एक और गलत फेमी है जो बहुत जल्दी दूर हो जाएगी खेर समझाना मेरा फरसा मनना या न मनना तुम्हारा काम है लेकिन आज के बाद जलील भाई तुम्हारे रास्ते में कभी नहीं आएगा खुदा हप्रस समझ में नहीं आता जोदी क्या बात करूँ कैसे बात करूँ बहुत तकलीफ दिये न मैंने तुम्हे बहुत सता है ना तुम्हे मैं जानता हूं जोदी बहुत रोई होगी तुम मैं भटक गया था जोदी दौलत और शौरत की लालज ने मुझे पाकल बना दिया था अपने नाम के अंदरे में खो गया था मैं जोदी और भूल गया था कि इस दुनिया में मेरे लिए कुछ आला भी है जोती वैस अंदेरे से घपरा गया हूँ अगर कुछ दिन और इस अंदेरे में रहा तो मेरा दम खुर्चाएगा जोती मैं जो भी हूँ जैसा भी हूँ आज मुझे अपना लो जोती क्योंकि आज मैं सब को छोड़ कर हमेशा हमेशा के लिए तुम्हारे पास आया हूँ हमेशा हमेशा के लिए जोती रुक जो राजन राजन खान साप तुम्हारे कुछ मालूम पड़ा क्या राजन के कंदे से जलील भाई का बिल्ला उतर चुका है हाँ इसी दिन का तो मुझे इंतजार था भाई के साहरे साला बहुत उड़ी मारता था और एक टाइम एक टाइम उस साली ने मुझे गाली भी दे थी लेकिन अब तो आ गया है उंट पहाड के नीचे उठारा उस साली को और खुब मारो सारे पुराने केसिस खोल दो दादा बनता है मेरा ट्रांसपर करवाएगा है अब देखता हूं तुझे कौन बचाता है लुए भाई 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 बाल गौतम को भी मैंने मारा जलील भाई से मेरा कोई तालूक नहीं मैं उनको जानता तक लिए मैं सच कहला हूं तक्डर भाई राजल को बचा लो भाई पुलिस टॉर्चर कर रही है भाई वो मर जागा भाई भाई मालूम है मालूम है उस बेवगूफ में गुना कुबल करने का टेप रिकॉर्डर ऐसा ओन कर रखा है कि बंदी नहीं होता और अगर उसका ये टेप रिकॉर्डर बंद नहीं हुआ तो वो गया कमस कम पंदरा साल के लिए अंदर शायद राजन को ये नहीं मालूम कि ये पुलिस वाले एक बार जिसके पीछे पड़ जाते हैं उसे छोड़ते नहीं है चाहे वो चीफ मिनिस्टर का बिटाई क्यों न हो मगर तु नसीब वाला है राजन के जलील भाई अब तक तेरे साथ है और तेरा बाल भी बांका नहीं होने देगा वगील साब हाँ उसकी जमानत के लिए कुछ करो राजन भाई ने भेजा है कल कोट में तुमारी जमानत करवानी है नहीं वकील साब मैं चाहता हूँ के मुझे यह सजा हो जाए इस सजा से मेरे पापो का प्रैशित हो जाएगा और शायद उसके बाद कुझे एक नहीं सिंदगी मिल सकती है क्या बच्चों जैसी बातें कर रहे हो तुम क्या समझते हो तुमें साल या दू साल की सजा होगी तुम पर स्मगलिंग लूट मडर का केस है अगर तुमें सजा हुई तो सारी जिंदगी जेल में चक्क्या पीसते पीसते सड़ जाओगे एक तो तुमने गुना कुबूल करके अपने आपको मुझरिम साबित कर दिया अब बचने का एक ही रास्ता है कि कल तुम कोर्ट में जाकर ये बोलोगे कि मुझसे पुलिस ने जबरदस्ती मार मार के ये बयान लिया था राजन बाई सुना आपने क्राइम छोड दिया आपने चार मदर किये फिल्वी बाई जर्वरी हो गया आखे अब आपका क्या रादा आथा आवा है जिनाम भाड़ी बहुत देर से इंप्लीस बहुत देर सिए प्लीस नहीं मुझे कुछ नहीं जोड़ देए राजन यहां आओ राजन मैंने कहा था कि मैं तुम्हारे रास्ते में कभी नहीं आओंगा मैं तुम्हारे रास्ते में नहीं आ रहा बलके तुम्हें रास्ता दिखाने आ रहा हूं यह क्या है डोसे का स्टॉल और ये केले का ठेला, ये शर्बत की दुकान, और यहाँ जूते पॉलिश होते हैं। अगर जलील भाई, आप ये सब मुझे क्यों बता रहे हैं, मेरा अच्छे क्याले ना देना। इसलिए के जो मैं देख सकता हूँ, वो तुम्हारी आखे नहीं देख सकते हैं। लेखो, ये हार, ये पूल, ये गुलदस्ते, ये सब तुम्हारे स्वागत तुम्हारे खैर मगदम के लिए यहां लाए गए थे। ये तो खुदा का शुक्र है, कि हम ठीक वक्त पर यहां पहुँच गए, और वो सब देखते ही हमें भाग गए। वरना कोट से निकलते ही आज तुम्हारा काम तमाम हो जाता। देखो, राजन जिद की भी एक हद होती है। और क्या समझता है तू अपने आपको खुदा, जो अकिला सारी दुनिया से टकर लेगा। देख राजन, मैं जानता हूँ के हम में रहकर तू खुश नहीं है। और सच पुछ तो हम में से कोई भी खुश नहीं है। तू क्या समझता है, कि मैं जिन्दकी से खुश हूँ। नहीं मेरे भाई, लेकिन फिर भी हम सब को एक दूसरे के साथ रहना है। क्योंकि हम चाते हुए भी एक दूसरे से अलग नहीं हो सकते। देख राजन, हम सब जन्जीर की कड़ी की तरह आपस में जुड़े हुए है। और इसी जन्जीर को लोग, हमारी कंपनी कहते हैं, हमारी गैंग कहते हैं। अगर जन्जीर की एक एक कड़ी अलग हो जाए, तो ना तो कड़ी की खिमत होती है, और ना ही जन्जीर की। उनकी गैंक से, राजन, हमारा तो धंदा ही ऐसा है, के या तो मार दो वरना खुद मारे जाओगे, इसीलिए लोग हमसे ड़ते हैं, हमारी इज़त करते हैं, प्यार से नहीं, डर से, राजन, हमारी गुनाओं की दुनिया एक ऐसी दल्दल है कि इनसान इसे जितना निकलने की कोशिश करता है उतना ही अंदर धासता चला जाता है इसलिए, अगर तुम्हें जीना है, तुम्हें जिन्दा रहना है तो तुम्हें हमारे साथ रहना होगा देखो, मैं कोई जबर्दस्ती नहीं कर रहा फिर भी फैसला तुम्हारे इक्तियार में है ये जुर्म की ऐसे दुनिया है जहां तुफाना में साहिल है इस चक्र व्यूह में जो आया तेरे बाहर जाना मुश्किल है है उसकी जान हचेली पर और आखों में उसका दिल है सच पूछो तो दुनिया वालो वो खुद ही अपना का दिल है वो खुद ही खड़ा है वो खुद ही खड़ा है अपनी ही मैयत के सामने चले तो दालने का साला वें यह जो बोता है राना का च्ञड़नोंerkते वह खाती है क्या करने का इसको लुडा डाले के становा को चल रचर और रचस्वी सेला है रचर बश्चवा मुझा बच़्न रच erभाई तुने राना के छोकर को मारा उस पर वार किया ना तो जाके माफी अब माफी मांगा ले चल जा राजन भाई मानसे जाओ गरेगा ऑफ दोने मेरा खूल ब्रते कर देड़ा कुछ भी नहीं होगा तुन लोगों के पाज्चा माफी मांग सब के अम तुन के तो में नहीं जा आपी मांग लेए पर नाम सुनों था राजन भाई में सोचा था आप बहुत पर बहुत पादूरे मैं आपके पासा आप आपुद दर्फोगे अब आप अब आपके आप चाहते हैं आप कुछ तरह के अब आप इसवाच जान आप करें कर अ करें तुने बार्किया को टेकसी की चाबी नहीं बलके मौत की चाबी दी थी क्या सोच कर यह फैसर किया था तुने राजन मैं कई दिनों से यह देख रहा हूं कि तु अब वो राजन नहीं रहा वो सालाद दो टकेगा आदमी जो राना के चोकर को मार कर तेरे पास मदत के लिए आया था वो तुझे गालिया देकर चला गया और तुने कुछ नहीं किया भाई मैं चाहता हूं कि हम सब आजाद हो जाएं तंग आ गया हूं मैं ऐसी जिन्दगी से आप ही बताए कब तक चलेगा यह सब देख राजन जब तूने कंपनी छोड़ने का फैसला किया था तो मैंने बिल्कुल दखल नहीं दिया क्योंकि यह तरी अपनी जिन्दगी थी ल लेकिन वो मेरे लिए काम करता था और तू भी मेरे लिए काम करता है मैंने तुझे जमीन से उठा का रास्पान पर बिठा दिया इसका मतलब यह नहीं कि तू मेरे सर पर चौड़ बैठे मुझे बार क्या की मौत का बिल्कुल अस्सोस नहीं है अस्सोस है तो सिर्फ इस बा आदमी नहीं है उस दिन मैं तुझे समझाओंगा नहीं तू खुद्बा खुद समझ जाएगा जानती हो जोती हम लोगों की जिन्दगी एक शेर की जिन्दगी की तरह होती है कहने को तो वो राजा होता है मगर इस बैचारे को अपनी पूरी जिन्दगी जंगल के ही दायरे में जीनी पड़ती है जैसे ही वो इस दायरे से बाहर निकलने की कोशिश करता है लोग या तो उसे मार देते हैं या फिर पकड़कर पिंज्रे में बंद कर देते हैं अपनी जंदगी अपने इस चोड़े से दायरे में जीनी पड़ती है जैसे हम इस दायरे से बाहर आने की कोशिश करते हैं नहीं जोती आप कुछ भी ठीक नहीं हो सकता राजन तुम लोग आपस में जगड़ा करने की बजाए समझोता क्यों निकल लेते इस दुनिया में लड़कर कभी को रास्ता निकला है और अगर निकला भी है तो सिर्फ प्यार से समझोते से सिर्फ प्यार से समझोते से तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया है समझोता तो हो इनी सकता मेरे और राना के बीच में जो दुश्मनी है वो सिर्फ राना की मौत से ही खत्म हो सकती है मौत से दुश्मनी खत्म नहीं होती दुश्मनी बढ़ती है जलील भाई एक रोजापी ने तो कहा था कि यहाँ पर कोई भी खुश नहीं है सब लोग यहाँ से निकलना चाहते है जलील भाई यह समझाता हमारी जिंदगी को एक नया रास्ता दिखा सकता है जो बात हो ही नहीं सकती राजन उसके बारे में बहस मत करो आप मेरी बात समझने के कोशिश कीज़े जली भाई यह लड़ाई को आप राना की मौत से खतम करना चाहते है उस लड़ाई में आपकी भी तो जान जा सकती है इस धंदे में आते ही सबसे पहले इंसान को अपने अंदर से मौत का खौफ दूर करना होता है अगर जान की परवा होती तो आज में इस धंदे में ही नहीं होता अगर आपको अपनी जान की परवा नहीं होती तो आप अपनी जान की हिफाज़त के लिए इतने सारे लोगों को अपने साथ नहीं रखते देखे जलील भाई अब बहुत हो चुका है ये लड़ाई बंद कर दीजिए हाँ लड़ाई खत्म हो सकती है मगर एक शर्ट पर वो राना का बचा मेरे पास आकर मेरे सामने चुक कर मेरे पेरों पर सर रख कर माफी मांगेगा तो ठेड़ो राजन जाओ वहाँ से लेगे यहाँ तक लोग ने तेरे को इसलिए जिन्दा छोड़ दिया क्योंकि मेरे को सुनने का है तो मेरे से क्या बाद करना चाहता है देखो राना मैं याँ पर आपसे कोई जगड़ा करने नहीं आया हूँ मैं चाहता हूँ कि आपका और जलील भाई का समझाता हो जाए जलील से कंप्रमाइज तो कोई नया प्लान बना के अला क्या नहीं राना इसमें कोई भी प्लान नहीं है मैं वाकर में चाहता हूँ कि आप दोनों का समझाता हो जाए ठीक है मैं तरह जलील से मांडूली करने को तयार हूँ लेकिन वो ताड़ी मूच मुझ मुझ हुआ के साड़ी पैन के हीजड़े की तरह मेरे सामने डानस करें 25 पेटी मेरे को दे फिर मैं उसके साथ मांडूली करता हूँ ठीक है जलील भाई को आपकी हर शर्त मंसूर है चिरी उसकी आप सिर्फ एक बार उनसे मिल तो लीजिए ठीक है तो मेरे को बोलना केदर आने का है मा आता हूँ तो चलो जाने इसको मिलता हूँ मैं उस जलील को भी ठीक है तो कुछ भी गरवा दिखाई दे, जलील के छोगरे लोग को गजिट डाला गजिट डालो को राना वो जलील की अउलाद किदर है जलीट है सुल्टान, अगर कोई गर्वर लगे तो शुरू होजाना जो को माई, बोशी आराओ, जी अच्छा बैठे जली भैए आप दोनों को यहां बुलाकर एक साथ बिठाने का मकसद सिर्फ एक ही है कि आप दोनों पिछली बाते बूलकर आपस में समझता कर ले वो सब ठीक है, समझोता तो मैं कर सकता हूँ लेकिन सिर्फ एक शर्त पर इससे काओ, कि मेरे पैरों पर गिर कर मुझसे माफी मांगे तुने इसको समझाए ने क्या, है, ये क्या उल्टा सुल्टा बकरेला है ये पागल हो गेला है कि चरस का दम मार के आएला है मैं, मैं इस ही जुड़ां से माफी मांगू तेरे उपर तरस आ गया था, इसलिए पैरों पर सरकने के लिए का वरना सोच कर आया था, तुझ से अपने पैरों की जूती चटवाऊंगा उसके बाद तुझे माफ करूँगा मैं तेरे को जूता पहनने के लाइक छोड़ता तब न, मैं तो पहले से इस सोच लिया था तेरे को लुड़का डलता हूँ का ना भाई जरब यह मेरे से मांडूली के लिए रिक्वेस्ट किया था, तो मेरे को लगा तु अंदर से खतम हो गेला है तूट गेला है, फिर तुरे से काईगा टशन, सोचा था अपने आदमी लोग से तरी दाड़ी मुझ मुझ मुझबवा के तुझे माफ कर दूँगा भटी हुई चड़ी और बन्यान पहन कर, तू जिस तारू के अट्ये पर चने बेचा करता था रहा ना, उस सेरिये से आट भी हफ्ता आता है मुझे माना के तू हनी भाई और जब्बार भाई की भड़वा गिरी करके ये किरिये का शियाना बन गया है लेकिन मेरे लिए आज भी तू तारू के एक स्मॉल पैक के बराबर है तू अब भी बुड़्डा होगे ला, इसे तू तारू का स्मॉल पैक बोल रहा ना, वो तिर्जाब का पाठी है, तिर्जाब यानि एसिड, एसिड क्या होता है, अब भी समझाओं के तुझे अब भी सम्झाओं के तुझे अब भी सम्झाओं के तुझे अब, धafter है, वो भी सम्झाओं के तुझे हम एक का उस्ध़क तुझे का लग साय्वडार में भी सम्झाओं के तुझे कुझे तुझे हम एक टुझे यआ य़ य़ य- Gir 즐 रजयर, सė बुछन कि आगा, बुछन कि आगा रजयर बार visit, बँछन कि आगा बोह, पुल्ग रहे दो, बीज़ सब देख बार visit, बुछन कि आगा मैं अच्छी तरह से जानता हूँ कि तुम सबसे लड़के मैं जीत नहीं सकता मगर मुझे मारने से पहले जरा सोचो कि मैंने इन दोनों को क्यों मारा यह जो आज तुम लोग मिलकर मुझे मारने के लिए आये हो न यही मैं चाहता था मैं चाहता था कि हम सब एक हो जाए इसलिए मैंने इने यहां बुलाया था समझाता करने के लिए इनने मारने के लिए नहीं मगर इन दोनों की जूटे घमंड और अगर की वज़े से समझाता नहीं हो सका चांते हो अगर मैंने नहीं मार देता तो क्या हो जाता तुम सब आपस में लड़कर मर जाते कोई भी नहीं बचता इनके लिए हमारी जिंदग्यों की कोई कीमत नहीं है कोई इज़त नहीं अपना घर भनने के लिए अपना बचाव करने के लिए अपनी गर्दन को उपार रखने के लिए यह हमारी जिंदग्यों की साथ कुछ भी कर सकते हैं अगर अभी भी तुम्हें लगता है कि नहीं मार कर मने कोई गलत ही किया है कोई गुना किया है तो आओ मार दो मुझे फैसला तुम सब के हाथ में है आज से हम लोगों क्या होगा भाई आज से तुम हुमारी भाई हो नहीं मैंने इन दोनों को इसलिए नहीं मारा कि मैं या और कोई तुम्हारा भाई बने मैंने तो सिर्फ ये गैंग और ये खून खराबा ख़तम करने के लिए नहीं मारा है देखो जीने के लिए या पैसा कमाने के लिए पेट भरने के लिए जिर्फ कुना का रास्ता ही नहीं है और भी बहुत सारे रास्ते है आज से तुम सब आजाद हो जाओ बरसों से जमें खा गए है कितने नौजवा मिलते नहीं है आज जिनके पाओ के निशा जीने का नया ढंग निकालो ऐ दोस्तों जीने का नया ढंग निकालो ऐ दोस्तों वरना सितं की आग में जल जाएगा जहाँ दुनिया नहीं बनाओ तुम पुद्रत के सामने मुद्रत के सामने झालो थर। मार न भलदो रज़ र excludे है को झालो तुम के नहीं डंग मुद्रत के सामने